हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल तो फ्रेंड्स देखिए आज है चपपी जन्वरी और साथ में है बसंद पंचमी तो हम लोग कहीं के लिए निकल रहे हैं तो फ्रेंड्स वीडियो को अपलोड करने में थोड़ा सा मुझे लेट हो किया है उसके लिए मैं सौरी बोलती हूं आप लोगों से और ये देखिए रास्ते में कुछ इस तरह से चीजे बिक रही थी और चीनी मिटी के बरतन बहुत अच्छे-च्छे मिल रहे थे लेकिन हमे अच्छे का नाम है पदमेश्वरी टेंपल के नाम से वैसे तो जाना जाता है वहां पर उस जगह को और हमारे लिए वह फर्स टाइम होगा वहां पर जाने के लिए जहां पर हम जा रहे हैं तो रास्ते गार व्यू आपको थोड़ा सा में दिखा रही थी ताकि आप लोगो देख रही है कि क्या क्या चीजे बहां पर देखने को मिल रही थी रास्ते में और यह देखिए और उसके अलावा फ्रेंड्स जो मौसम था काफी अच्छा था और आप देख सकते खिली-खिली सी धूप जैसी लग रही है तो फिलाल बहुत अच्छा मौसम था और काफी लेट हो गया और जहां जा रहे हुंको भी पता था कि हमें लेट हो जाएगा तो कोई वैसा नहीं था लेकि फिर भी अगर टाइम से पहुँ जाते थोड़ा इंजॉयमेंट और अच्छे से हो जाता है तो फ्रेंड्स देखिए हम पहुँच चुके हैं जहां पर जाना था और तो फिर चली बता देती हूं आज हम लोग किसी के घर के ग्री प्रवेश में आए हैं और बहुत ही अच्छा लग रहा था यहां पर आने के लिए और यह देखिए तो घर आप देख रहे हैं और इस घर में हमको नहीं जाना है फिलाल लेकिन हम भी पहले कन्फियूज थ तो हमको भी नहीं पता था तो यह देखिए इस तरह से आगे जो है दर्वाजे पर इस तरह से सजाते हैं बहुत अच्छा लगता है और वाकि हमें इनके बगल में घर था वहां पर जाना था तो देखिए हम लोग चछत पर आगए हैं और चछत का जो नजारा है कुछ इस अच्छा लग रहा था क्योंकि बैंगलोर में क्या होता है कि हम लोग तो मतलग पॉर्टर्स में रहते हैं और तो इस तरह से खुला-खुला उतना देखने को नहीं मिलता है लेकिन यह आउटर है बैंगलोर का तो यहां पर काफी अच्छा लग रहा था और हम काफी देर च और बाकी चली में आपको सत्य नार जी का दर्शन करा देती हूं तो ये दिखे सत्य नार जी भगवान जी यहां पे हैं पूजा उजा हो गया है और हावन वन सब कुछ हो चुका था और कुछ सभी लोग खा भी लिये थे और हम लोग देखे लास्ट में आये तो कुछ घर का वीव आपको दिखा देती हूं थोड़ा बहुत चोटी सी वीडियो बनाई है मैंने आई होग आप लोगों ने पसंद किया होगा तो ये देखिए तो सारा समान फैला हुआ फिला तो आप लोगों कैसे लगी वीडियो बताइए गजबू झाला हुआ